नगपुश शहर में पारंपारिक मरकरी सोडियम स्ट्रीट लाइट को उर्जा कुशल एलिडी स्ट्रीट लाइट में बदलने का काम 3 जनवरी 2017 शुरूआ है अस समय शहर में पारंपारिक स्ट्रीट लाइटों की संख्या एक लाग उन्तिस जार चालिस थी और बिश्ली की वाशिक लाकत 35.111 करोड रुपए थी आज शहर में एक लाग 44.115 एलिडी स्ट्रीट लाइट है और बिश्ली पिल केवल 19.12 करोड रुपए है इस बदलाव से स्ट्रीट लाइटों की बिश्ली पिल की बचट हुई है इस पर योचना से निगम की उर्जा के साथ साथ वित्यप बचट भी हुई है इस पर योचना की समिशा के समद में हाली में महापोर द्याशंकर्तिपारी की अधिक्षता में नक्टर पंजाबरा देशमुक स्मुर्ती स्टाई समिती हौल में एक बैठक आज जिर्की गए सत्ता रूट दल की पुर्वनिता संतिप जातो अपराईवत संजर निपानी कार्यपालक अभियंता अजे मानकर आती उपस्दी थे मेटक के दोरान मेयर नी उर्जा बचट और स्ट्रेट लाइट के लिए भुक्तान की गई राशी की समिख्षा की वज 2016 और सत्रा भी पुरानी मरकरी और सोडियम स्ट्रेट लाइट को नई एलेडी स्ट्रेट लाइट से बदले का काम चर्ण बद्द तरीक के से शुरुवा है वज 2016 और सत्रा भी एक लाग 29,040 स्ट्रेट लाइट की बिल के लिए 35.11 करोड का भुक्तान करना था वज 2018 और 2019 में एक लाग 49,405 स्ट्रेट लाइट के लिए 33.89 करोड रुपे का भुक्तान करना पड़ा वज 2019 और 20 के दरान एक लाग 42,880 एलेडी स्ट्रेट लाइट लगाने की बात नगर निगम को भुक्तान की जानी पाली राशी 18.22 करोड रुपे थी 2020 और 21 में एक लाग 44,100 स्ट्रेट लाइट के लिए महज 19.22 करोड रुपे देनी पड़े थी यह 16 करोड रुपे की बच्चत का अकड़ा है वज 2021 और 22 में मैं तक केवल 5.09 करोड रुपे का भुक्तान करना है मैं श्रूप से ऐलेटी स्ट्रेट लाइट की संख्या 2018 और 19 से पहले पुरानी स्ट्रेट लाइटों की तुन्हा में आथिक है 2016 और 2017 में पुरानी स्ट्रेट लाइटों की संख्या एक लाग 29,040 ती जब कि वर्ष 2020 और 21 में अब तक लगाई गई LED स्ट्रीट लाइटों की संख्या एक लाग 46,165 है जो 15,125 अतिक है नई LED स्ट्रीट लाइट में टाइमर सेट है और स्ट्रीट लाइट चालू होने के बाद 4 घंटे तक पुरी तरह से चलती है सड़क यातायात कम होने के बाद हर 2 घंटे में यह रोश्नी मन्ध हो चालती है बेशक इसे 7 प्रतिशत पर लाया क्या है फिर 5,5 बचे लाइट 50 प्रतिशत होती है कैमरा परसन राजकों मार महोट के साथ अभिशेक पांसी की रिपूर्ट